Welcome to my channel. My topic San Andreas fault. आज हम जानेंगे San Andreas fault क्या है, अगर San Andreas टूट जाता है तो क्या होगा और आखिरी earthquake कब हुआ था San Andreas में। तो शुरू करते हैं। अग, अगर आपको मेरी वीडियो थोड़ी सी भी अच्छी लगे तो मेरे वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करिएगा। मैं इस वीडियो में कुछ इम्पॉर्टेंट टॉपिक्स के बारे में डिस्कस करूँगी जो कि San Andreas से रिलेटेड है, और मैं कुछ मैप्स के भी पिक्चर आपके स्क्रीन पे शो कर रही हूँ, आप उसको देख लीजिएगा। ये रैंडमली फिर रिपीट होगा। तो हम शुरू करते हैं। San Andreas का नाम San Andreas क्यों हुआ? क्योंकि यह theory एडवन लॉर्सन के नाम से है। यह 1895 में हुआ था यूनाइटेड स्टेट ऑफ मैक्सिको में, इन California स्टेट। और सिटी कौन सा है? San Francisco. और इस फॉल्ट की लेंथ है 1200 किलोमीटर और ये northern American plate and Pacific plate पर है। Earthquake कब हुआ? 1857, 1906, 1957, 1989 एंड 2004 में हुआ था। लास्ट 2004 में हुआ था। और हम जानते हैं तीन प्रकार के फॉल्ट हैं, जिनमें से यह ट्रांसफॉर्म फॉल्ट है। San Andreas fault एक महाद्वीप परिवर्तन है जो California से लगभग 1200 किलोमीटर तक फैला हुआ है। यह Pacific plate and northern American plate के बीच सीमा बनाए है और इसकी गति स्ट्राइक और स्लिप है। यह फॉल्ट तीन खंडों में विभाजित है, प्रत्येक अलग-अलग विशेषताओं और भूकंप जोखिमों के एक अलग डिग्री पर स्थित है। इस फॉल्ट की पहचान 1895 में यूसी बर्लिन के प्रोफेसर एडवर्ड लॉर्सन ने की थी, जिन्होंने नॉर्दर्न जोन की खोज की थी। यह यह अक्सर बताया जाता है कि San Andreas लेक के नाम से नाम पर रखा गया था। पानी का एक छोटा सा शरीर जो दो प्लेटों के बीच की घाटी में बना था। हालांकि 1895 और 1908 की उनकी कुछ रिपोर्ट के अनुसार लॉर्सन ने वास्तव में इसका नाम आसपास की San Andreas घाटी के नाम पर रखा था।
1906 के San Francisco earthquake के बाद लॉर्सन ने कंक्लूड किया कि फॉल्ट ने साउदर्न California में सभी तरह की विवशता किया है। San Francisco पेनिनसुलर, जहां इसे पहली बार 1895 में प्रोफेसर लॉर्सन द्वारा पहचाना गया था, यह 1906 के San Francisco भूकंप के एपिसेंटर का अनुमानित स्थान है। यह फॉल्ट बोलेनिया लैगून के तट पर लौटती है। San Andreas fault का केंद्रीय खंड पार्कफील्ड से होलिस्टिक तक उत्तर पश्चिमी दिशा में चलता है। पैसिफिक plate fault पश्चिम में एक उत्तर पश्चिम दिशा में बढ़ रही है, जबकि उत्तर अमेरिकन प्लेट पूर्व में दक्षिण पश्चिम की ओर बढ़ रही है, लेकिन प्लेट टेक्टोनिक्स के प्रभाव में अपेक्षित दक्षिण पूर्व है। California fault एक गर्म क्षेत्र में स्थित है जो चेतावनी के बिना टूट सकता है। San Andreas fault के कुछ हिस्सों में 200 से अधिक वर्ष में कोई टूट नहीं हुई है, जिसका अर्थ है कि यह एक उच्च तीव्रता के प्रमुख के लिए अतिदेव है, जिससे आमतौर पर the big bang the big one कहा जाता है। यहाँ वे विशेषज्ञ कहते हैं जो बिग वन के वेस्ट कोस्ट में हिट करने के बाद संग सेकंड, घंटे और दिनों में हो सकता है। San Andreas California के कुछ सबसे अधिक आबादी वाले क्षेत्र के निकट है और और नीचे गहरा चला जाता है। Desert, hot spring, Sand Bridge, Daly City, Point Reyes और बोडेगा बे के शहर सैन बोडेगा बे के शहर San Andreas fault पर हैं। Thank you so much for watching my video.